Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
नमस्कार साथियों, स्वागत करता हूं सबका इस यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है स्टडी विद PN LODHA। मित्रों, रीट भर्ती से संबंधित ये अपडेट हालांकि आपके पास पहुंच गई होगी, लेकिन फिर भी मैं इस भर-, इस न्यूज़ से आपको अवगत कराना चाहूँगा। मैंने ये थंबनेल पे लगा, लिखा है कि भाई तैयारी शुरू कर दो, एग्ज़ाम कब होगा, अब कोई बैठक नहीं होगी, सीधे विज्ञप्ति और पेपर होगा। तो साथियों, इसी पर हम आज चर्चा करने वाले हैं। हो सकता है ये न्यूज़ आपके पास पहुंच गई हो, लेकिन मित्रों क्या ये न्यूज़ सही है, कितनी सही है, पूरी सही है, इस न्यूज़ का क्या प्रभाव शिक्षक भर्ती पर आपके पड़ेगा, उसके बारे में भी हम बात करने वाले हैं। तो चलिए न्यूज़ को देख लेते हैं। मित्रों, जो, अ, पेपर में आया था कि रीट की परीक्षा होगी जल्द, तैयारियां पूरी, ये तो इसकी हेडलाइन थी और इसके नीचे जो इम्पोर्टेंट बातें हैं उनको एक बार देखते हैं। एक दिवसीय दौरे पर बीकानेर आए शिक्षा मंत्री गोविंद सिंह डोटासरा ने पत्रकारों से बातचीत में कहा कि शिक्षक पात्रता परीक्षा रीट जल्द होगी। ये तो वो बहुत दिनों कह रहे हैं, इसमें कुछ नया नहीं है। इसके लिए सभी तैयारियां कर ली गई है। उन्होंने कहा कि नीट और बोर्ड की परीक्षा करवाने के बाद अब रीट की परीक्षा संपन्न करवाई जाएगी। मतलब सीधी सी चीज़ है कि इनके पास एग्ज़ाम नहीं करवाने के लिए कोई कारण नहीं बचा है। परीक्षा को लेकर तैयारियां पूरी कर ली गई है। बैठक के बाद अंतिम फैसला भी लिया जा चुका है। तो देखिए, अब बैठक भी पूर्ण हो चुकी है, लास्ट जो फैसला है वो भी इन्होंने ले लिया है। जल्द ही इस संबंध में माध्यमिक शिक्षा बोर्ड को अधिकृत कर परीक्षा संपन्न करवाई जाएगी। मतलब सीधी सी चीज़ है कि माध्यमिक शिक्षा बोर्ड हर बार की तरह आपका रीट का एग्जाम लेने वाला है। विदित रहे कि राज्य के अभ्यर्थी काफ़ी समय से रीट का इंतजार कर रहे हैं। पूर्व में 2 सितंबर को रीट की परीक्षा होनी प्रस्तावित थी, लेकिन कोरोना के कारण सितंबर में रीट नहीं हो पाई है। तो उसके बाद कई बड़े-बड़े एग्जाम हो चुके हैं। 2 सितंबर जो इन्होंने डेट टाली है। तो साथियों, अब देखिए, बिल्कुल सीधा सा एक यहाँ पे हमको पता चल रहा है कि 101% माध्यमिक शिक्षा बोर्ड आपका जो है वो पेपर लेगी रीट का, और जो पुराना पैटर्न है उसी पैटर्न पर आधारित आपके क्वेश्चन भी होंगे। वही पैटर्न 150 क्वेश्चन 5 अलग-अलग भागों में, लेवल फर्स्ट में, लेवल सेकंड में 4 अलग-अलग भागों में डिवाइड होंगे। तो देखिए, आपके पास अब हम बात करने वाले हैं कि जैसे ये, अ, आपके अक्टूबर का महीना चल रहा है, तो हो सकता है कि अक्टूबर के लास्ट में आपके रीट की वैकेंसी आ जाए। मित्रों, हम ये मान के चलते हैं कि अक्टूबर के लास्ट में आपके विज्ञप्ति आ जाएगी, और अक्टूबर के लास्ट तक भी विज्ञप्ति नहीं आई तो नवंबर के फर्स्ट में आपके विज्ञप्ति 101% आ जाएगी, क्योंकि आपको सभी को पता है कम से कम 90 दिन का आपको टाइम दिया जाएगा मित्रों। तो नवंबर, दिसंबर, जनवरी, मतलब फरवरी में ही आपका रीट का एग्ज़ाम होना भी तय है। फरवरी में ही आपका रीट का एग्ज़ाम होगा साथियों। तो अब ये माने कि आपके पास मैक्सिमम चार महीने बचे हैं और ये चार महीने आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रखते हैं, ये कहने की ज़रूरत नहीं है। कितना इंपॉर्टेंट रखते हैं वो आप सभी को पता है। तो लग जाओ बिल्कुल अपनी तैयारी पूर्ण रूप से अपना सौ प्रतिशत देना चालू कर दो। जो आपके पास बहानेबाजी होती है कि हमें ये काम होता है, हमें वो काम होता है, उन कामों को छोड़कर पूर्ण रूप से निष्ठा के साथ, लगन के साथ, ईमानदारी से बिल्कुल पूरी तैयारी चालू कर दो जितनी आप कर सकते हो, क्योंकि ये टाइम आपको दोबारा नहीं मिलेगा मिलेगा लेकिन बहुत टाइम बाद। हो सकता है उस टाइम पे आपका माइंड उस तरह से काम नहीं करे जिस तरह से आज कर रहा है। तो इसलिए कह रहा हूँ साथियों कि लगातार फुल स्टडी के साथ में अपनी पूरी ताकत के साथ तैयारी चालू करना है। ऐसा नहीं है कि थोड़ा सा पढ़ लिया और काम हो गया, उससे सिलेक्शन नहीं होता है मित्रों। तो बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो को पूरा देखने के लिए साथियों। वीडियो को लाइक शेयर करना नहीं भूले और चैनल पर नए हो तो आप चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो। मिलते हैं अगले वीडियो में।